साजश घालेबा गई सोदे लग गई, भोलिया लग गई, जमीर बिट गई मैं हमान की कचैरी में उस साजश को बिड़काद करना चाहता हूँ आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके पी टी आए के नाइब चेर्मेंट शाम महमूद कुरेशी ने साजश बेनकाब कर दी उन्होंने तहरीक इनसाफ के ग्रेटर इकबाल पार्क में अलजीम उल्शान जलसे में इनकिशाफ कर दिया उन्होंने बताया फारण फंडिंग के साजश गड़ी जा रही है तहरीक इनसाफ ने सब सवालों का जवाब दे दिया है हम हिसाब देने को तयार है क्योंके हमारा दामन साफ है शाम महमूद कुरेशी ने नून लीग और पीपल्स पार्टी के मतलिक कहा इन दोनों जमातों का भी हिसाब होना चाहिए ये साजशी इमरान खान को ना एहल करना चाहते हैं और तहरीक इनसाफ पर पाबंदी लगाना चाहते हैं शाम महमूद कुरेशी ने कहा ने साजश हुई सौधे हुए जमीर बिक गया और एसे कायद को फारिख कर दिया गया जिसने डटकर करोना का मकाबला किया उन्होंने जलसे के अफराद से खसोसी तोर पर पूछा आपने फैसला करना है कि आपके मस्तक्बिल का फैसला क्या होगा आपने फैसला करना है कि गुलाम बनकर रहना है या अजाद कौम बनकर सर उठा कर जीना है आपने फैसला करना है कि पाकिस्तान के मस्तक्बिल के फैसले इसलामबाद में होंगे या वाशिंटंग में अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कॉमेंट करना ना भूलिएगा हम अगली वीडियो में पिर हाजिर होंगे तब तक कि लिजाज़त दीजिए अला हाफ़िज